स्वस्त रहने के लिए गट हिल्थ का दुरुस रखना भी बहुत जरूरी होता है गट को हिंदी में आत कहा जाता है आत में ज्यादा माइक्रोब्स पाए जाते हैं गट या आत की हिल्थ से हमारा पूरा शरीर प्रभावित होता है शरीर में करेब 90% बीमारियां गट या आतों में आई गड़बड़ी के कारण ही होती हैं एक हिल्थी गट अच्छे पाचन के साथ साथ मिंजल हेल्थ को भी अच्छा बनाये रखने में महत्पूर रोल निभाता है दोस्तों बैक्टीरिया को हमेशा ही बीमारियों का स्रोथ माना जाता है लेकिन इन में से कई ऐसे बैक्टीरिया है जो आपको हिल्थी रखने में भी बहुत मदद करते हैं दरसल हमारे गट में गड़ और बैट दोनों तरह के बैक्टीरिया पाय जाते हैं और good bacteria की संख्या जादा मात्रा में होती है और ये हमारी शरीर की कारे प्रणाली को सही धंग से संचालन करने में भी हमारी मदद करते हैं अकसर लोग अपनी gut health पर ध्यान ही नहीं देते और खान पान में भी ऐसी चीजों को प्राथमिक्ता देते हैं जिसका टेस्ट तो बहुत लाजबाब होता है लेकिन gut health के लिए फायदे से ज़्यादा नुकसान दे होते हैं और ऐसे में अगर आप पहले सही किसी पेट की समस्या से परेशान हैं तो आप की gut health जो है वो और भी ज़्यादा unhealthy हो जाएगी तो ऐसे में आप कुछ नियमों को अपने daily routine में शामिल करें ताकि आप अपने gut health को बहतर बना सकें साथ ही पाचन सम्मद्धी समस्याओं से बचने के लिए अपने routine में शारेडिक कतिविदियों को भी सामिल करना होगा तो चलिए बात करते हैं अपनी gut health को मजबूत करने वाले कुछ effective tips के बारे में पहली tips है probiotics का सेवन करना gut health को maintain करने के लिए अपनी diet में probiotics को add करना बहुत जरूरी होता है यानि कि probiotics में good bacteria पाये जाते हैं जो हमारे digestive enzyme को activate करने में मदद करते हैं इसके लिए दही अच्छास को दिन के समय में अपनी diet में जरूर शामिल करें दही का नियमित सेवन करना बेहदी फायदे मन होता है दही एक probiotic fermented product है यही कारण है कि इसमें good bacteria जादा होते हैं जो कि पाचन में एक एहम रोल निभाते हैं दोस्तों अगर आप दही के बारे में और डेटेल में जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में दही के बारे में एक पूरा वीडियो है कि दही हमें कब खाना चाहिए कभी हमें फायदे देता है और कब नुकसान करता है इसके अलावा पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाने के लिए फायवर रिच फूट का सेवन बहुत जरूरी होता है अधिक तलाभुना खाने से परहेच करें इसके साथ ही हिल्दी होमेड ड्रिंक्स जैसे की हर्बल ड्रिंक्स ब्लैक टी हर्बल टी डिटॉक्स वाटर जैसे जीडे का पाने आधि को भी अपनी लाइफस्टाइल में जरूर शामिल करें और अपनी गट को खुश रखें अगली टिप्स है शाम के बाद भोजन ना करें ऐसे तो आयूरवेद में या अन्य डॉक्टरों के द्वारा भी ये कहा जाता है कि शाम होने के बाद या सूरज ढ़ने के बाद भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि सूरज ढ़ने के बाद ख खाना खाने से हमारा जो पाचन तंद्र है वो ठीक तरीके से कामनी करता है उसका जो प्रोसेस होती है वो असलो हो जाती है और वो हमारा खाने को पचाने में असमर्थ हो जाता है जिसके कारण पाचन से जुड़ी समस्याओं का सामना हमको करना पड़ता है इसलिए अगर आ मैक्सिमम आठ बजे से पहले जरूर कर लें उसके बाद खाने से बचें और अगर आप खाते हैं तो बहुत ही लाइट खाने का ही इस्तेमाल करें तो ऐसा करने से हम रात में जो पेट में अनेजीनेस होता है जो समस्याएं होती है उससे हम बच जाएंगे और हमारा डाजेशन भी अच्छा हो जाएगा तीसरी टिप्स है कि सॉफ्ट रिंग और कोल ड्रिंग को कम से कम इस्तेमाल करें या बिल्कुल ही ना पीए दोस्तों आज की समय में सॉफ्ट रिंग और कोल ड्रिंग पीना एक लाइफस्टाइल सिंबल बन गया है लोग इसे बहुत पसंद करते हैं पीने के लिए और इसको पीने से यह ना केवल हमारे पेट के लिए नुकसान दे होता है बलकि हमारी हार्ट और ब्रेन के लिए भी बहुत ही नुकसान दे साबित हो सकता है तो ऐसे में अगर आप जादा सोडा, एनर्जी ड्रिंग या कोल ड्रिंग पीते हैं तो इससे आपकी गट हेल्थ बहुत प्रभावित होगी इसके कारण मेटाबॉलिजमी की प्रोसेस धीमी हो जाएगी साथ ही पाचन तंतर की कारे साबित हो सकता है यह प्रोबाइटिक ड्रिंग है जो कई सारे हिल्थ बेनी फिट देती है और हमारी गट के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बहुत ही फायदे मंद होता है अगर आप को बोचा के बारे में डिटील में जाना चाहते हैं कि यह क्या होता है और क् परियाक्त नीद गट हिल्थ पर निगेटिव असर डालती है इसलिए अच्छी नीद लेनी चाहिए इसके साथ ही प्रोटीन आपके स्वास्ति के लिए बेहदी फायदे मंद होता है इसलिए प्रोटीन से भरपूर खादे पदार्थों को अपने अहार में जरूर शामिल कर जिसका उपयोग आत्त के बैक्तिर्य बारा मेटापालीज्म को हेल्प करने वाले मेटापाल राइस का उतपाधन करने के लिए कि मजबूत रहें में जो चोटी चोंटी मेल्स लेना चाहिए फीं पेट भरके कशाने की जगहे आप चोटी मेल्स को भोजन को चोटी भागों बाट लें इससे आपको पचाने में भी आसानी रहेगी साथ ही ब्लोटिंग एसे डिटी की समस्या भी हल हो जाएगी इसके साथ ही इंपोर्टेंट टिप्स है कि हमें अपनी बॉड़ी को हाइड्रेट रखना है दिन भर घूट-घूट करके पानी पीते रहें इससे आपका चरीर कई प्रकार के संक्रमणों से भी बचा रहेगा इसके आलाबा टॉक्सिक पदार्थ में डिटॉक्स होते रहेंगे इससे गट हेल्थ मजबूत रहेगी साथ ही हमारी बॉड़ी भी हाइड्रेट बनी रहेगी तो दोस्तों यह थे हमारी हेल्थ को मजबूत करने के लि ऐसे ही सिहत से जड़ी जानकारी के लिए मिरे साथ जुड़े रहे, मिरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक, शेर और कमेंट करना ना भूलें मिलते हैं एक ऐसे ही अच्छी जानकारी के साथ आप हमेशा स्वस्त रहें, मुस्कुराते रहें जैंद